ओपो का एक बजेट फोन लांच हो गया है जिसका नाम है ओपो A18 ये फोन UAE में लांच हुआ है बहुत ही जल्द हमें इंडिया में भी देखने को मिल सकता है चलिए देखते इस बजेट फोन में क्या कुछ नाया देखने को मिला है किस प्राइस में इसको लांच किया है और आपको इस phone के लिए रुखना चाहिए कि नहीं रुखना चाहिए तो शुरू करते हैं इसके processor से तो इसमें Mediatek Helio G85 processor है जो की 12 nanometer पर best है इसमें Android 13 colors 13.1 का support मिल जाएगा इसका एक ही variant है 4GB RAM 128GB internal storage 4GB virtual RAM भी मिल जाता है जिसको आप 4GB से 8GB तक extend कर सकते है ग्राफिक्स के लिए Mali G52 GPU मिल जाएगा ये dual rear camera setup के साथ आता है 8MP का wide angle camera, 2MP का depth camera और 5MP का front camera कहीं ये 445000 का तो नहीं है इसके rear और front दोनों ही camera से 30fps पे 180p वीडियो record कर सकते है इसका height 163.7 mm, width 75 mm, thickness 8.2 mm, weight 188 grams और ये IP54 के साथ आता है जो की हलका पानी और dust से बचा कर रखेगा डिस्प्ले की बात करें तो इसमें 6.56 inch का IPS LCD डिस्प्ले मिलने वाला है जो की 90 Hz refresh rate को support करता है resolution 720 x 1612 pixels, expect ratio 20 x 9 pixel density 269 ppi और ये दो colors में आता है glowing black और glowing blue इसमें 5000 mAh की battery मिल जाएगा इसमें dual band wifi, bluetooth 5.3 है 3.5 mm का radio jack मिल जाएगा HD guard का support मिल जाएगा NFC नहीं है, FM radio नहीं मिलेगा और इसका fingerprint sensor side mounted है तो ये सब OPPO A18 में देखने को मिल जाएगा इसका UAE का price है 316 AAD जिसको Indian रुपीज में convert करेंगे तो ये करीब 8000 के आसपास होता है क्या आपको इस phone के लिए रुपना चाहिए तो मैं बोलूँगा नहीं क्योंकि इसका price UAE के इसा आप से देखेंगो तो 8000 के करीब होता है यानि कि इंडिया में आएगा तो ये phone एराउंड 10,000 का हो सकता है तो ये phone हम 10,000 में क्यों लेंगे बाकि आपको क्या लगता है हमें बता सकते है अभी के लिए इतना ही मिलते नेक्स्ट वीडियो में